हेलो फ्रेंड्स, मैं उर्मिला, आपका स्वागत है मेरी चैनल kitchen carnival में। तो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे बिना fridge के, बिना gas चालू किए chocolates, जो आप अपने मनपसंद कोई भी शेप में बना सकते हैं और बिना fridge के ही इसे बाहर आराम से स्टोर करके खा सकते हैं। तो चलिए बहुत ही आसान सी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने मिक्सिंग बोल ले लिया है, उसमें हम Milk powder add करेंगे। यहाँ पे मैंने 3 बड़े चम्मच Milk powder ले लिया है। आपको ज़्यादा बनानी है तो इसकी क्वांटिटी डबल कर दे। अब इसमें हम डालेंगे पीसी हुई चीनी या फिर icing sugar 2 बड़े चम्मच। अब इसमें ऐड करेंगे 1 बड़ा चम्मच cocoa powder. आपको ज़्यादा पसंद है तो थोड़ा और ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने अखरोट के बारीक टुकड़े कर लिए हैं, इसको इसमें डाल देंगे 2 बड़े चम्मच, या अपनी पसंद के कोई भी ड्राई फ्रूट ले सकते हैं। अब इसको अच्छे से मिला लेंगे। अब इसमें डाल देंगे vanilla essence के कुछ ड्रॉप्स, ताकि इसमें एक अच्छा सा फ्लेवर आ जाए। आप चाहे तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब इसको मिक्स कर लेंगे। सारी चीज़ों को अच्छे से पहले मिक्स कर लेना है। अब बाइंडिंग के लिए इसमें हम डाल देंगे 3 छोटी चम्मच दूध। दूध हमें और एक्स्ट्रा स्टार्टिंग में ऐड नहीं करना है, सिर्फ 3 चम्मच ही ऐड करना है और इसे मिक्स करते जाना है। इसमें हमने Milk powder और icing sugar ऐड किया है और मिल्क ऐड करने की वजह से मिक्सचर थोड़ा ज़्यादा स्टिकी हो जाएगा और पतला ना हो जाए, यह खास ध्यान रखना है। तो हमें ऐसे ही सिर्फ 3 चम्मच में ही इसका अच्छे से आटा जैसा गूंदना है। ज़रूर लगे तो 1 टीस्पून ऐड करें, ज़्यादा नहीं। ये देखिए हमारा आटा जैसा मिक्सचर बनके तैयार हो गया है चॉकलेट का। ये देखिए, आप ऐसे थोड़ा सा लेंगे हाथ में तो ऐसा राउंड बॉल जैसा शेप बना सके, तो यह हमारा मिश्रण परफेक्ट तैयार हो गया है। अब इसके सारे ही मैंने लड्डू बना के तैयार करके रख दिए हैं, ताकि जो भी शेप मोल्ड का देना है हमें तो वो बनाने में आसानी होगी, या फिर प्लेन भी आप इसे ऐसे ही खा सकते हैं। अब सबसे ज़रूरी बात है कि इसके लिए हमें सिलिकॉन mould चाहिए। तो यहाँ पे मैंने मोदक शेप का सिलिकॉन mould ले लिया है। तो उसमें बिना ग्रीस किए डायरेक्ट ही हम यह जो लड्डू है ऐसे डालेंगे इसमें और इसको प्रेस करके इसको अच्छा सा शेप दे देंगे।
जिस तरीके से वीडियो में दिखाया गया है ऐसे ही आप बनाएंगे तो बहुत ही परफेक्ट चॉकलेट बनके तैयार होती है। देखिए अनमोल्ड करके भी दिखाती हूँ। ये देखिए बहुत ही अच्छी और बहुत ही बढ़िया हमारी चॉकलेट बनके तैयार होती है। तो इस तरीके से आपके पास जो भी शेप है उसके बना सकते हैं। एक और बना के दिखा देती हूँ। ड्राई फ्रूट भी आप इसमें कोई भी अपनी पसंद के ले सकते हैं, ऐसा ज़रूरी नहीं कि अखरोट ही लेना है, काजू बादाम जो भी लेना है छोटे छोटे टुकड़े करके इसमें ऐड कर सकते हैं। ये देखिए बहुत ही बढ़िया चॉकलेट हमारी बनके तैयार हो गई है। इसे ना ही तो fridge में सेट करना है, ना ही गैस पे कुछ गर्म करना है। ऐसे ही बनके इसको डिब्बे में स्टोर करके आराम से 3 से 4 दिन तक हम इसे खा सकते हैं। और थोड़ा सा सेट होने के बाद ये खाने में भी बहुत अच्छी लगती है। और आप चाहे अगर आपके पास कुछ भी मोल्ड, सिलिकॉन मोल्ड या कोई भी मोल्ड है ही नहीं, तो आप इसे प्लेन राउंड बॉल जैसा भी चॉकलेट लड्डू बना के रख के खा सकते हैं। और थोड़ा और टेस्टी बनाने के लिए ड्राई फ्रूट को मिक्सर में क्रश करके उसमें कोट करके इसको रख दें तो भी बहुत अच्छा लगेगा। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको मेरी रेसिपी? आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगली रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय।